नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं Only News Nation. आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने न खाऊंगा न खाने दूंगा के नारे के साथ देश की सत्ता संभाली थी। चार वर्षों के कार्यकाल के दौरान मोदी सरकार ने इस नारे पर पूरी तरह से अमल किया है। पीएम मोदी ने अपनी नीतियों से भ्रष्टाचार के सभी स्रोतों पर तो लगाम लगाई ही है, साथ ही पूर्व में भ्रष्टाचार द्वारा अर्जित अकूत दौलत और बेनामी संपत्ति पर भी शिकंजा कसा है। मोदी सरकार ने बेनामी संपत्ति कानून में संशोधन कर उसे धारदार बनाया और इसी का असर है कि डेढ़ साल के भीतर आयकर विभाग ने 4,300 करोड़ रुपए से अधिक की बेनामी संपत्ति जब्त करने में कामयाबी हासिल की है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़ें, आपसे अनुरोध है इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें, हमें अपनी राय जरूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें यूपीआई नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर सहायता राशि देकर हमें प्रोत्साहित करें। अब चलिए खबर को आगे बढ़ाते हैं। आयकर विभाग ने संशोधित बेनामी कानून लागू होने के डेढ़ साल के भीतर 4,300 करोड़ रुपए मूल्य की 1,500 बेनामी संपत्तियां कुर्क की हैं। जयपुर, मुंबई और भोपाल इस सूची में शीर्ष पर है और इनमें से प्रत्येक शहर में 200 परिसंपत्तियां कुर्क की गई हैं। वित्त मंत्रालय के अधिकारियों के मुताबिक पटना में 30 और लखनऊ में 50 परिसंपत्तियां कुर्क की गई हैं। वहीं कोलकाता, चंडीगढ़ और हैदराबाद में 100 से अधिक बेनामी संपत्तियां जब्त की गई हैं। आयकर विभाग के अधिकारियों के मुताबिक संशोधित कानून के लागू होने के बाद से ही आयकर विभाग ने बेनामी लेन देन को चिन्हित करने की दिशा में काम किया है। करीब 1500 से अधिक परिसंपत्तियां अब तक कुर्क की जा चुकी हैं। कई अन्य लोग निगरानी में हैं। इसके दायरे में सोने के कारोबारी, बैंकर, हवाला कारोबारी, वरिष्ठ सरकारी अधिकारी और राजनेता भी हैं। आपको बता दें कि बेनामी कानून सन 1988 से मौजूद था, लेकिन मोदी सरकार ने इसके प्रावधानों को 1 नवंबर 2016 से काफी सख्त बनाया है। कानून का उल्लंघन करने वालों को एक से सात वर्ष का सश्रम कारावास हो सकता है और परिसंपत्ति के बाजार मूल्य के 25% तक जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। बेनामी संपत्ति बताने वाले को 5 करोड़ रुपए इनाम देगी मोदी सरकार। बेनामी संपत्ति बताने वाले को 5 करोड़ रुपए इनाम देगी मोदी सरकार। बेनामी संपत्ति रखने वालों और कर चोरी करने वालों के विरुद्ध केंद्र सरकार और सख्त हो गई है। हाल ही में वित्त मंत्रालय ने घोषणा की है कि अगर कोई व्यक्ति बेनामी प्रोहिबिशन यूनिट्स में जॉइंट या एडिशनल कमिश्नर के सामने किसी ऐसी संपत्ति के बारे में जानकारी देता है तो उसे यह इनाम मिलेगा। अब आप आयकर विभाग को बेनामी संपत्ति की जानकारी देकर 1 करोड़ रुपए इनाम पा सकते हैं। विदेश में काले धन की जानकारी देकर 5 करोड़ रुपए तक इनाम के हकदार बन सकते हैं। वित्त मंत्रालय के आदेश के मुताबिक ऐसी संपत्ति की जानकारी इनकम टैक्स विभाग के इन्वेस्टिगेशन निदेशालय को देनी होगी। ऐसा करने पर संबंधित व्यक्ति को विभाग की ओर से 5 करोड़ रुपए तक का इनाम दिया जाएगा। बेनामी ट्रांजैक्शंस इन्फॉर्मेट्स रिवॉर्ड स्कीम 2018 के तहत यह राशि सूचना देने वाले को दी जाएगी। जानकारी देने वाले का नाम गुप्त रहेगा। इस स्कीम का लाभ विदेशी नागरिक भी उठा सकते हैं। बेनामी संपत्तियों के बारे में जानकारी देने वाले शख्स की पहचान को गुप्त रखा जाएगा और पूरे मामले में सख्ती से गोपनीयता का पालन किया जाएगा।
बेनामी ट्रांजैक्शंस इन्फॉर्मेट्स रिवॉर्ड स्कीम 2018 के बारे में इनकम टैक्स के दफ्तरों और उसकी वेबसाइट पर पूरी जानकारी उपलब्ध है। बेनामी ट्रांजैक्शंस एक्ट 2016 से कसा शिकंजा। गौरतलब है कि हाल ही में सरकार ने 1988 के बेनामी एक्ट को संशोधित कर बेनामी ट्रांजैक्शंस एक्ट 2016 पारित किया है। अब बेनामी संपत्तियों की खोज में लोगों के सहयोग को बढ़ाने के लिए सरकार ने यह इनामी योजना घोषित की है। बेनामी लेन देन और संपत्तियों को उजागर किए जाने और ऐसी संपत्तियों से मिलने वाली आय के बारे में सूचना देने वाले लोगों को यह इनाम हासिल होगा। टैक्स चोरी की जानकारी पर मिलेंगे 50 लाख। केंद्र सरकार ने इनकम टैक्स चोरी के मामलों को उजागर करने के लिए भी 50 लाख रुपए की इनामी योजना की घोषणा की है। 1961 के आईटी एक्ट के तहत सरकार ने income tax informants reward scheme शुरू की है। इसके तहत यदि कोई व्यक्ति टैक्स चोरी के मामले की जानकारी आयकर विभाग के जांच निदेशालय में देता है तो इस इनाम का हकदार होगा। संदेसारा ग्रुप की 4,701 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त। बैंकों को करोड़ों का चूना लगाने के मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने बड़ी कार्रवाई की है। 5000 करोड़ रुपए का घोटाला करने वाले संदेसा ग्रुप की 4,701 करोड़ रुपए की चल अचल संपत्ति जब्त कर ली गई है। गुरुवार को ईडी ने संदेसारा ग्रुप के मालिकों से जुड़े ठिकानों पर छापेमारी की और प्रॉपर्टी, रेंज रोवर की गाड़ी, फर्जी चेकबुक, 200 से ज्यादा बैंक खाते और बायोटेक प्लांट आदि जब्त किए। गुजरात, मुंबई में कई जगहों पर छापेमारी के दौरान विदेशों में 50 से ज्यादा बैंक खाते भी पाए गए। गौरतलब है कि संदेसारा ग्रुप ने Andhra bank, UCO bank, SBI bank of India और इलाहाबाद बैंक से लोन लिया था। आरोप है कि संदेसारा ग्रुप ने देश विदेश में 300 शेल कंपनियां बनाकर लोन के पैसे का गबन किया है। केंद्र सरकार की ओर से भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने के लिए एक के बाद एक कई निर्णय लिए गए हैं। कर बचाने में मददगार देशों के साथ साथ कर संधियों में संशोधन। मॉरिशस, स्विट्जरलैंड, सऊदी अरब, कुवैत आदि देशों के साथ कर संबंधी समझौता करके सूचनाओं को प्राप्त करने का रास्ता सुगम कर लिया गया है। नोटबंदी, काले धन पर लगाम लगाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आजादी के बाद सबसे बड़ा कदम 8 नवंबर 2016 को उठाया। नोटबंदी के जरिए काले धन के स्रोतों का पता लगा। लगभग 3 लाख ऐसी शेल कंपनियों का पता चला जो काले धन में कारोबार करती थी। इनमें से लगभग 2 लाख कंपनियों और उनके 1 लाख से अधिक निदेशकों की पहचान करके कार्रवाई की जा रही है। रियल एस्टेट कारोबार में बीस हजार रुपए से अधिक कैश में लेन देन पर जुर्माना। रियल एस्टेट में काले धन का निवेश सबसे अधिक होता था। पहले की सरकारें इसके बारे में जानती थीं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं करती थीं। इस कानून के लागू होते ही वे रियल एस्टेट में लगने वाले काले धन पर रोक लग गई। राजनीतिक चंदा, राजनीतिक दलों को 2000 रुपए से अधिक कैश में चंदा देने पर पाबंदी। इसके लिए इलेक्टोरल बॉन्ड लाने का ऐलान किया गया। इस स्रोत पर कर संग्रह, 2 लाख रुपए से अधिक के कैश लेन देन पर रोक लगा दी गई है। इससे ऊपर के लेन देन चेक, ड्राफ्ट या ऑनलाइन ही हो सकते हैं। आधार को पैन से जोड़ा, काले धन पर लगाम लगाने के लिए ये एक बहुत ही अचूक कदम है। ये निर्णय छोटे स्तर के भ्रष्टाचारों पर भी नकेल कसने में काफी कारगर साबित हो रहा है।
सब्सिडी में भ्रष्टाचार पर नकेल। गैस सब्सिडी को सीधे बैंक खाते में देकर मोदी सरकार ने हजारों करोड़ों रुपए के घोटाले को खत्म कर दिया। इसी तरह राशन कार्ड पर मिलने वाली खास सब्सिडी को भी 30 जून 2017 के बाद से सीधे खाते में देकर हर साल पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक की बचत की जा रही है। इससे निचले स्तर पर चल रही भ्रष्टाचार को पूरी तरह से खत्म करने में कामयाबी मिली है। प्राकृतिक संसाधनों की ऑनलाइन नीलामी। मोदी सरकार ने सभी प्राकृतिक संसाधनों की नीलामी के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसकी वजह से पारदर्शिता बढ़ी है और घोटाले रुके हैं। यूपीए सरकार के दौरान हुए कोयला स्पेक्ट्रम नीलामी जैसे घोटालों में देश का इतना खजाना लूट लिया गया था कि देश के सात आठ शहरों के लिए बुलेट ट्रेन चलवाई जा सकती थी। आधारभूत संरचनाओं के निर्माण की जियो टैगिंग। सड़कों, शौचालयों, भवनों या ग्रामीण क्षेत्रों में होने वाले सभी निर्माण की जियो टैगिंग कर दी गई है। इसकी वजह से धन के खर्च पर पूरी निगरानी रखी जा रही है। मोदी सरकार ने चार वर्षों में भ्रष्टाचार और सरकारी धन की लूट खसोट रोकने के लिए कई कदम उठाए हैं। एक नजर डालते हैं उन कदमों पर। मोदी सरकार के व्यापक सुधारों ने काले धन भ्रष्टाचार पर कसी नकेल। संविधान में संसाधनों के न्यायोचित और समान वितरण के लिए जिस व्यवस्था को मूर्त रूप दिया गया, उसमें कांग्रेस के शासनकाल के दौरान घुन लग गया। व्यवस्था को चलाने वालों में नैतिक मूल्यों का ऐसा पतन हुआ था कि उन्होंने कोयले, पानी, स्पेक्ट्रम, अनाज, देश की सुरक्षा के लिए खरीदे जाने वाले हथियारों को ही व्यक्तिगत मुनाफा कमाने का तरीका बना लिया था। साल 2014 तक स्थिति इतनी भयावह हो गई कि देश के हर गली मोहल्ले और सड़क पर कांग्रेस के भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन खड़ा हो गया। इस आंदोलन के कारण कांग्रेस को 2014 के लोकसभा चुनावों में करारी हार का मुंह देखना पड़ा और नरेंद्र मोदी ऐतिहासिक पूर्ण बहुमत के साथ प्रधानमंत्री के पद पर आसीन हुए। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए ओनली NEWS NATION।